Hello and welcome viewers, शिलाजीर में 85 तरह के मिनरल्स पाय जाते हैं जो शरीर को कई तरह के फायदे पहुचाते हैं ये शरीर की इम्म्यूनिटी को मजबूत करता है और रोग प्रतिरोधक शम्ता को बढ़ावा देने में भी सक्षम है यही नहीं अल्जाइमर रोग से बचाओ और दिमाग को स्वस्त रखने से लेकर जिन महीलाओं को अनियमित पीरिट्स की परिशानी होती है उन्हें भी शिलाजीत खाने की सला दी जाती है अब तक कई स्टडीज में ये बात सामने आ चुकी है कि शिलाजीत महीलाओं और पुर्षो दोनों के लिए काफी फाइदे मन्द है आए जानते हैं शिलाजीत का इस्तमाल कब और कैसे करना चाहिए साथ ही देखेंगे शिलाजीत का सेवन करने के कुछ अधुद फाइदे तो सबसे पहले जान देते हैं कि हमें कितनी मात्रा में शिलाजीत का सेवन करना चाहिए शिलाजीत का सेवन उम्र के अनुसार तै किया जाता है जिन लोगों की उम्र 50 साल या उससे अधिक है वो सूखे चने के दाने के बराबर शिलाजीत को गर्म दूद में मिलाकर इस्तिमाल कर सकते हैं हाला कि अगर आप रोजाना इसका इस्तिमाल कर रहे हैं तो दो या तीन महीने ही करें फिर कुछ महीनों का ब्रेट ले और फिर कुछ समय के अंतराल के बाद उससे दोबारा लेना शिरू कर सकते हैं वही यूवा लोग शिलाजीत का इस्तिमाल सब्ता में दो दिन से ज्यादा ना करें विशेश कर महिलाओ को शिलाजीत का सेवन कितनी मातरा में और कैसे करना है इसकी सला उन्हें डॉक्टर से लेनी चाहिए इसके बाद दूसरा सवाल होता है कि कब करने शिलाजीत का सेवन शिलाजीत की सेवन को लेकर अक्सर मन में कई तरह के भ्रहम आते हैं कुछ लोगों का मानना है कि इस आयरवेदिक औशदी का सेवन दिन में करना चाहिए हाला कि ये गलत धारना है शिलाजीत काफी गर्म माना जाता है इसलिए इसका सेवन हमिशा रात में खाना खाने के बाद करना चाहिए दिल में शिलाजीत का सेवन करने से नीद और कई तरह की शारिरिक समस्याएं हो सकती है तो आएए अब देखते हैं कि शिलाजीत का सेवन करने से हमें क्या फाइदे मिल सकते हैं खून की कमी को दूर करने में सक्षम है शिलाजीत शिलाजीत में प्रचुर मात्रा में आयरन पाया जाता है जिससे शरील में खून की कमी दूर होती है इसलिए महिलाओं के लिए इसका सेवन करना खास कर काफी लाबदायक हो सकता है दिमाग की कारशमता बढ़ती है ये कहना दलत ना होगा कि ये आयरवेदिक वाशुदी सोचने और याद करने की शमता को बढ़ाती है साथ ही संपून शक्ती को बढ़ावा देती है जिससे आप चीजों को ज़्यादा देर तक याद रखने में सक्षम होते हैं यही नहीं इसके इस्तिमाल से तनाओ को दूर करके एकादरता को भी बढ़ावा मिलता है किन और शरीर यंग रहता है शिलाजीत का सेवन एंटी एजिंग एजेंट की तोर पर काम करता है रोजाना दूद के साथ इसका सेवन करने से स्किन ग्लो करती है और उम्र पर भी ब्रेक लगता है डायबेटीज के मरीजों के लिए रामबार ओशदी है शिलाजीत मदुमे यानि डायबेटीज के मरीजों के लिए शिलाजीत रामबार ओशदी मानी जाती है इसमें anti-diabetes गुण पाये जाते हैं यदि मदुमे के मरीज नियमित तोर पर इसका सेवन करें तो diabetes के जोखिम को कम किया जा सकता है जोडों के दर्द के लिए खायदे मन्थ है आपको बता दें कि शिलाजीत का सेवन करने से हड़ियों के दर्द या तूटने का इलाज करने और जोडों के दर्द जैसी परिशानियों से राहत पाने में काफी सहायता मिलती है रोग प्रती रोधक शमता बढ़ती है खास कर आज के समय में बिमारियों से बचे रहने के लिए बेहर ज़रूरी है कि आपकी immunity strong हो शिलाजीत एक एंटि आकसिडन की तरह काम करता है जिससे आपकी immunity strong बनती है इसी लिए आप रोजाना शिलाजीत का सेवन इस वीडियो में बताए गए तरीके से करके देखे आँको कुछी दिनों में फरक नजर आने लगेगा ये ध्यान रखना जरूरी है कि ज्यादा मात्रा में शिलाजीत के सेवन से परिशानिया भी हो सकती है खास कर एलर्जिक लोगों को इसके सेवन किसमे साथ धानी बरतनी जरूरी है प्रेंडिन लेडिस को बिना डॉक्टर की सला के इसका सेवन नहीं करना है ध्यान रहे कि हर बेमारी के लिए इसका प्रयोग अलग-अलग तरीके से किया जाता है इसलिए डॉक्टर से परामर्श जरूर करें फ्रेंड्स आज की इस वीडियो में बस इतना है आशा करती हूँ कि आपको ये वीडियो सहायक और जानकारी पून लगा है तो कृप्या इस वीडियो को अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ भी शेयर करें शायद किसी की मदद हो जाए थैंक यू फो वाचिंग इस वीडियो मीट यू नेक्स ताइम अंट थे एंट ये एंट एंट एंटी एंटी